कोलकता केस में आरजी कर अस्पताल के ततकालिन प्रिंसपल संदीप घोष पर सीबी ने कुष्ण शिकन्जा कसना शुरू कर दिया है सीबी आई चौथे दिन संदीप घोष से पूछताच कर रही है क्योंकि प्रिंसपल भी शक के दाएरे में हैं CB.I की टीम सच पता लगाने के लिए हर पहलू की जांश परताल कर रही है अब CB.I की एक टीम दरंदगी की शिकार ट्रेनी डॉक्टर के घर भी पुहुंची है CB.I की टीम परिवार की लोगों से बात करने में जुटी है इस टीम में 2 महला अधिकारी भी हैं CBI की टीम परिवार के लोगों से ट्रेणी डॉक्टर की डायरी को लेकर भी सवाल करेगी। ट्रेणी डॉक्टर एक डायरी मेंटिन करती थी और उसकी फट्टी हुई डायरी पोलिस को मिली थी। कोलकाता के ट्रेनी डॉक्टर के साथ हैवानियत को लेकर कई सारी थियोरी इस वक्त चल रही है कई तो बे सिर्फ पैर के देख रहे हैं लेकिन कई के सवाल ऐसे हैं जिनका जवाब गहन जाँच के बाद ही मिल सकता है जिसमें पहली थियोरी है क्या ट्रेणी डॉक्टर के साथ रेप हुआ या फिर ये गैंग रेप था अगर गैंग रेप था तो इसमें कितने लोग शामिल थे इस थियोरी के पीछे की बज़े है 1500 मिली ग्राम सीमन का मिलना हलाकि इससे लेकर भी कई तरह की शंका जताई जा रही है कि ये सीमन है भी या नहीं दूसरी थियोरी क्या ट्रेणी डॉक्टर के साथ दरिंदगी कुछ लोगों की साज़िस थी इसे लेकर कहा जा रहा है कि हो सकता है कि कुछ लोगों ने बदला लेने के लिए इस तरह की घिनावनी वारदात को अंजाम दिया हो तीसरी थियोरी बड़ी दिल्चस्प है जिसे लेकर कहा जा रहा है कि हो सकता है कि ट्रेणी डॉक्टर के साथ हैवानियत में अस्पताल का कोई स्टाफ भी इन्वाल्व हो चौथी थियोरी जिसके आधार पर पोलिस ने संजय रॉय को गिरफतार किया और मामले को रफा दफा करने की कोशिश की लेकिन कुछ भी अभी तक साफ नहीं सवाल वही है आठ और नौ अगस्त की दर्मियानी रात को कोलकाता के आर जी का रस्पताल के सेमिनार हॉल में क्या हुआ था इस संवेतनसील मामले में सबसे महत्पूर्ण सबूत मिलना अभी बाकी है और वह सबूत है डी एने जाच रिपोर्ट जी हाँ डीने जाच रिपोर्ट आने के बाद ये साफ हो पाएगा कि जवारदात में संजे रॉय अकेला शामिल है या फिर कुछ और लोग भी कि से तप्तिश कर रही है तारीख पर तारीख गुजरती जा रही है और लोगों की बेचैनी बढ़ती जा रही है कि डॉक्टर बिट्या को इंसाफ आखिर कब मिलेगा इस बीच केस में अब तक सीबी आई के हाथ क्या कुछ लगा है आपको वो भी जानना चाहिए सीबी आ वाले से खबर है कि सीबी आई के हाथ डॉक्टर की डारी लगी है जो महिला डॉक्टर के श्रव के पास मिली है ये डारी सीबी आई को कोलकाता पोलिस ने सौपी है जिसके कई पन्ने फटे होएं पोलिस ने डारी के फटे पन्ने भी सीबी आई को सौप दिये हैं सीबी जिन लोगों से पूश्टाच करने वाली है उसके लिए 30 से 35 लोगों के लिस्ट तयार की गई है। इस लिस्ट में पीडिधा के दोस्तों के नाम है, साथ काम करने वाटे इंटरन, डॉक्टर के नाम है, अस्पताल की गांड और सुरक्षा कर्मियों के नाम भी शामिल है बोलकाता ट्रेनी डॉक्टर केस ने पूरे हिंदुस्तान को हिला कर रख दिया है रूख अपा देने वाले इस वारदात की कड़ियां इतनी उलजी होई है कि आसानी से इनका सुलजना बहुत मुश्किल है लेकिन CBI जिस तरह से एक्षन में दिख रही है उससे उम्मीद है कि देर सबेर इस केस का असली गुनागार जरूर सामने आएगा और देश का कानून उसके साथ वही करेगा जो इस तरह के जगहने केस में करता रहा है क्योंकि तभी मिल पाएगा डॉक्टर बिटिया को इंसाब तभी मिल पाएगी ट्रेनी डॉक्टर के माता पिता के कलेजे को ठंडर तभी मिल पाएगा देश को पूरा न्याए और तभी मिल पाएगा ऐसे गोना अंजाम देने वालों को सब हर्याडा के रोहतक से एक हैरान केरने वाली खबर आई है यहां मेडिकल कॉलेज की एक छात्रा के साथ मारपीट की गटना सामने आई मारपीट का आरोपी पीजी डॉक्टर है आरोपे की 16 अगस्त की शाम को आरोपी ने मेडिकल केंपस से मेडिकल छात्रा को अगवा किया और उसे अपनी गाड़ी में रात में अमबाला और चंडी गड़ लेकर गया कोलकता में ट्रेनी डॉक्टर से हुई हैवानियत और हत्या की खौपनाक वारदात को देश अभी भूला नहीं डॉक्टर बेटी के साथ हुई हैवानियत पर पूरा देश आग्रोश में है कि अचानक महिला डॉक्टर से हैवानियत का नया मामला अर्याणा की रोहतक से सामने आया है जहां मेडिकल कॉलेज की छात्रा का किड्नैप किया गया और फिर उसके साथ मारपीट की गए मेरे साथ साथ महीने से टॉर्चर हो रहा है तो मेरे को और अंके साथ नहीं रहना है तो मेरे को मारते हैं, मेरे को टॉर्चर करते हैं, मेरे समान ले लेते हैं, कहते हैं तरी अटेंडेंट शॉट कर दूँगा, तर को पेपर मेरी बैडने लेत दूगा दरसल सूला अगस्त को रोहतक मेडिकल कैमपस से महिला डाक्टर को अगवा किया गया आरोपी उसे अपनी गाड़ी में रात में अंबाला और चंडी गड़ लेकर गया जहां उसके साथ मार पीड की गई इसके बाद 17 अगस्त को आरोपी ने डॉक्टर को छोड़ दिया शर्वाती जांच में सामने आया कि पीडिच छात्रा और आरोपी डॉक्टर दोनों PGI MS से तालुक रखते हैं पीडिच छात्रा BDS की पढ़ाई कर रही है जबकि आरोपी डॉक्टर मनिंदर कौशिक एनाटॉमी विभाग में PG का स्टुडेंट है करीब 5-6 महीनों से दोनों एक दूसरे को जानते हैं लड़की के भयान और जांच में अभी तक योन उत्पीडन या रेब का कोई मामला सामने नहीं आया है पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए छापे मारी कर आरोपी डॉक्टर को गिरफतार कर लिया है फिलाल आरोपी रेजिडन्ट डॉक्टर को निश्कासित कर दिया गया है ऐसे में सवाल है कि अगर महीला डॉक्टर अपने साथ ही डॉक्टरों के भीची सुरक्षित नहीं है तो फिर सुरक्षा कहा है एक बड़ी खबर राजस्तान के उदेपुर से है जहां पर चाकुबाजी में घायल चात्र देवराज की मौत हो गई है सूला हगस्त को स्कूल में चाकुबाजी हुई थी M.B. अस्पिताल में भारी पुलिस बल तैनात किया गया है अस्पिताल का एक गेट बंद किया गया मृतक चात्र के परजनों ने आरोपियों को फांसी की मांग की है बड़ी खबर माप को राजस्तान के उदेपुर से बता रहे है जहां पर चाकुबाजी में घायल चात्र देवराज की मौत हो गई है सूला हगस्त को स्कूल में चाकुबाजी हुई थी जिसके बाद चात्र को अस्पिताल में भर्ती करवाए गया था एमबी अस्पिताल में उसका इलाज चल रहा था जहां उसकी मौत हो गई च्छातर के मौत के बाद अस्पताल के बाहर भारी संख्या पुलिस बल्ड को तैनाद किया गिया है अस्पताल का एक गीड भी बंद कर दिया है मृतक च्छात्र के परिजनों ने आरोपियों के लिए फांसी की सजात्नी मांगी आग्रा में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला अग्यात वहान ने साइकिल सवार युवाक को टकर मार दी इस आदसे में युवाक की मौत हो गई हादसा थाना बाख शित्र के नरहोली गाउं में हुआ सूचना वर पहुंचे पुलिस ने शवको कबजे में लिया